दोस्तों, आज हम देखेंगे Anglo Irish novelist Joyce Cary के द्वारा लिखी गई एक story Growing Up. Joyce Cary की थीम हमेशा इंग्लिश सोसाइटी पर आधारित थी। उन्होंने काफ़ी सारी नॉवेल्स और Short story को पब्लिश किया। Herself Surprised, To Be a Pilgrim और the horse mouth उनके फेमस वर्क्स है। उनकी पांच स्टोरी जो Joyce Cary के मृत्यु के बाद पब्लिश की गई, उनमें से एक स्टोरी है ये Growing Up. Spring Song and Other Stories नाम के कलेक्शन से ली गई है ये स्टोरी। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कैरेक्टर्स देख लेते हैं ताकि कहानी समझने में आसानी हो। कहानी में टोटल पांच ही कैरेक्टर है। सबसे पहला कैरेक्टर है रॉबर्ट क्विक। ये एक नौकरी पेशा आदमी है। रॉबर्ट क्विक कहानी का प्रोटागोनिस्ट है दोस्तों। दूसरा कैरेक्टर है मिसिस क्विक, रॉबर्ट क्विक की पत्नी है ये। कहानी का तीसरा और चौथा कैरेक्टर है जेनी और कैट। ये दोनों कहानी के मेन कैरेक्टर है। ये कहानी इनके आसपास ही घूमती रहती है। ये दोनों रॉबर्ट क्विक और मिसिस क्विक की बेटियां हैं। अब कहानी का पांचवा और लास्ट कैरेक्टर है जेन मार्टिन। ये मिसिस क्विक की फ्रेंड है और साथ ही वेलफेयर कमेटी की चेयरमैन भी है। तो अब चलो दोस्तों, बिना टाइम गवाए कहानी पर नज़र डालते हैं। कहानी की शुरुआत होती है रॉबर्ट क्विक के घर से। रॉबर्ट क्विक बिजनेस की वजह से घर से बाहर होते हैं। फिर जब वो घर आते हैं तो उनको एक लेटर यानी कि चिट्ठी मिलती है। उनकी पत्नी मिसिस क्विक की थी वो चिट्ठी। मिसिस क्विक के द्वारा रॉबर्ट क्विक के लिए लिखी गई थी वो चिट्ठी। चिट्ठी में लिखा था कि वो यानी कि मिसिस क्विक घर पर चार बजे वापस आएगी और बच्चे गार्डन में खेल रहे हैं। चिट्ठी में इस तरह का लिखा था मिसिस क्विक ने। रॉबर्ट क्विक थक कर आया था अपनी जॉब पर से। वो उसकी टोपी और जॉब का जो ड्रेस था उसको चेंज करके बच्चों को ढूंढने के लिए गार्डन में जाता है। रॉबर्ट क्विक उसकी जॉब की वजह से गार्डन की ज़्यादा केयर नहीं करता था। मिसिस क्विक भी फैमिली और दूसरे काम में बिजी रहती थी, इसलिए गार्डन की वो भी अच्छे से केयर नहीं कर सकती थी। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि रॉबर्ट क्विक का ये जो गार्डन है वो दूसरे जो गार्डन होते हैं उससे अलग है। घास भी कटिंग नहीं की थी उस गार्डन में और बहुत ही गंदा था वो गार्डन। सिर्फ बच्चों को खेलने के लिए ही था वो गार्डन। अब रॉबर्ट क्विक गार्डन में आ चुका है। वो चिल्लाता है कि हेलो हेलो बच्चों, पर उसका कोई रिप्लाई नहीं आता। वो परेशान हो जाता है। फिर जब रॉबर्ट क्विक उसके घर की ओर देखता है तो उसे जेनी दिखाई देती है, जो अपने पेट पर तालाब के पास पड़ी हुई थी। नाक के नीचे बुक रखकर पड़ी हुई थी वो। जेनी सिर्फ बारह साल की थी। रॉबर्ट क्विक जेनी के पास गए और बोले, हेलो जेनी।
जेनी ने उनके सामने देखा पर कोई जवाब नहीं दिया। शायद जेनी ऐसा कहना चाहती थी कि माफ़ करे पिताजी, गर्मी है बहुत। जेनी के द्वारा जवाब ना मिलने पर रॉबर्ट क्विक कैट के पास जाते हैं। कैट झूले पे बैठे झूला झूल रही थी। वो उसके विचारों में खोई हुई थी। उसके पाँव कीचड़ से गंदे हुए थे। जब उसके पिताजी रॉबर्ट क्विक ने उसे हेलो कहा तो कैट ने लो आवाज़ में उसका जवाब देते हुए कहा, हेलो पिताजी, लेकिन वो उसके पापा के पास नहीं गई। जेनी और कैट अब बड़ी होती जा रही थी। रॉबर्ट क्विक सोचता था कि ये दोनों बड़ी होकर इंटेलिजेंट और एक अच्छी लड़की बनेगी। अब रॉबर्ट क्विक वहाँ गार्डन में ही बैठे हुए थे, न्यूज़पेपर जैसा कुछ पढ़ रहे थे वो। उस वक्त जेनी और कैट गार्डन में घूमती थी। वहाँ पर स्नॉट नाम की बीच उन दोनों को सूंघते हुए उनके पास आ पहुंची। कैट के पास आ पहुंची ये स्नॉट नाम की बीच और जोर जोर से भौंकने लगी। स्नॉट उसकी नाक से कैट के पाँव को हिला रही थी, शायद कहीं पर जाने का इशारा कर रही थी वो। पर कैट ने स्नॉट को लात मारी और वहाँ से भाग जाने को कहा, पर स्नॉट वहाँ से नहीं गई। उल्टा स्नॉट अब कैट के कपड़े खींचने लगी। अब कैट ने फिर से दूसरी लात मार दी स्नॉट को। अब जेनी भी उसकी सिस्टर कैट का साथ देने लगी। जेनी ने बम्बू की लकड़ी उठाई और उसे बर्ची की तरह स्नॉट के सामने फेंका। इस वजह से स्नॉट जोर जोर से भौंकने लगी। फिर से जेनी ने बम्बू का टुकड़ा लेकर स्नॉट के सामने फेंका। दोनों बच्ची यानी कि जेनी और कैट मजाक मस्ती करती जा रही थी। मजाक मस्ती में एक दूसरे पर गिरती जा रही थी दोनों, और ये जो बीच थी स्नॉट उसका पीछा कर रही थी ये दोनों। इतना ही नहीं, उस स्नॉट पर पत्थर, सूखे फूल और मिट्टी के टीले फेंके जा रही थी ये दोनों। स्नॉट काफ़ी डर चुकी थी। उसने जेनी और कैट का पहले कभी नहीं देखा था इस तरह का बर्ताव। रॉबर्ट क्विक उसकी दोनों बेटियों से की जाने वाले इस बर्ताव से बहुत ही आश्चर्यचकित था। कभी नहीं देखा था उसने इस टाइप का बर्ताव। वो स्नॉट का दुख समझ सकता था जिस पर जेनी और कैट के द्वारा प्रहार किए जा रहे थे। जेनी और कैट स्नॉट की आंखें फोड़ डाले उससे पहले रॉबर्ट क्विक ने उन दोनों को बुला लिया अपने पास। अब जेनी और कैट मुस्कुराती और मजाक मस्ती करते हुए उसके पापा के पास पहुंची। रॉबर्ट क्विक का फेस पीला हो चुका था जेनी और कैट की वजह से। रॉबर्ट क्विक उसकी ये दोनों बेटियों की वजह से डरा हुआ था, वो परेशान हो चुका था। क्विक सोचता है कि ये दोनों बच्चे संस्कारी और इंटेलिजेंट थे, लेकिन अब वो असंस्कारी और पागल हो चुके हैं। वो उसे हर्ट कर रहे थे। अभी अभी तो वो स्नॉट पर प्रहार करके आई हुई है ये जेनी और कैट, और अब रॉबर्ट क्विक पर प्रहार किए जा रही है ये दोनों। क्विक कुछ कह भी नहीं सकता था और सामने प्रहार भी नहीं कर सकता था, क्योंकि जेनी और कैट उसकी बेटी ही थी दोनों। रॉबर्ट क्विक उसका खुद का बचाव भी नहीं कर सकता था। जो जेनी और कैट उस पर प्रहार किए जा रही थी तो वो उसका बचाव भी नहीं कर सकता था।
कैट क्विक के पेट पर कूद रही थी और जेनी ने तो सीमा ही पार कर ली। वो उसके पापा क्विक को शर्ट से पकड़े हुई थी, जैसे कि वो क्विक का गला दबा रही हो। रॉबर्ट क्विक ने उसकी बेटियों के सामने देखना बंद कर दिया, क्योंकि वो आश्चर्यचकित और परेशान हो चुका था इन दोनों की वजह से, जेनी और कैट की वजह से। क्विक को ऐसा लगने लगा था कि जैसे उनकी बेटियां उसे ठुकरा रही हो। रॉबर्ट क्विक घर जाना चाहता था, लेकिन उसकी दोनों बेटियों ने उसे जख्मी कर रखा था। फिर उसकी दोनों बेटियां उसे घर ले गई और कैट किचन में से पानी का भरा कटोरा लाई। जेनी ने क्विक को चेयर पर बैठने को बोला। जेनी और कैट दोनों ने मिलकर क्विक को जो घाव लगे थे वो साफ किए और आयोडीन लगाया। उन दोनों ने बहुत ही अच्छे से क्विक की दवा की, जैसे कि वो दोनों नर्स हो। अब मिसेस क्विक उसकी फ्रेंड जेन मार्टिन, जो वेलफेयर कमेटी की चेयरमैन थी, उसके साथ घर में वापस आई। दोपहर का वक्त था। घर में चल रहे काम से दोनों खुश हुए। जेनी और कैट उसके पापा की सेवा कर रही थी। अब जेनी और कैट ने कपड़े चेंज कर लिए, क्योंकि गार्डन में खेलने की वजह से गंदे हो चुके थे उन दोनों के कपड़े। कमेटी उनके घर पर टी पार्टी के लिए आने वाली थी। टी पार्टी के वक्त जेनी और कैट दोनों कपड़े चेंज करके आ गई। दोनों ने रोटी और चाय को अच्छे से सर्व की। शर्म आ रही हो उस एक्टिंग में दोनों ने चाय और रोटी सर्व की। दोनों को अच्छे से पता था कि पार्टी में कैसा बर्ताव करना चाहिए। रॉबर्ट क्विक को उस पार्टी में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए वो वहाँ से चले जाना चाहते थे। वो घर से बाहर चले जाते हैं। उनको लगता है कि वो घर में एक अनावश्यक व्यक्ति है, व्यर्थ है वो। वो सिर्फ घर के जो बिल होते हैं वो सब भरने के लिए है, ऐसा सोचता है क्विक। जब क्विक रास्ते पर जा रहा होता है तब उसकी बेटी जेनी वहाँ पर आ जाती है और उसे बोलती है कि मुझे अपना घाव दिखाइए पिताजी। क्विक उसको घाव दिखाता है। फिर क्विक की बेटी जेनी बोलती है कि सब ठीक है पिताजी। फिर जेनी आगे बोलती है कि बाय बाय पिताजी। इतना बोलकर फिर जेनी वहाँ से चली जाती है। क्विक को अब ऐसा लगता है कि उसकी बेटियाँ अब बड़ी होती जा रही है और उनमें काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं। तो इस तरह हैप्पी एंडिंग के साथ ये स्टोरी ख़त्म होती है। आशा करता हूँ आपको स्टोरी समझ आई होगी। शुक्रिया।
अगर आपको Literature के रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे INSTAGRAM पर मैसेज करें। इंस्टा आईडी है एम्स अंडरस्कोर पाठशाला। आपको novel, Poem या फिर english Literature के रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो मुझे नीचे दी गई INSTAGRAM आईडी पर मैसेज करें। और अगर आपने हमारे इस youtube channel को subscribe नहीं किया है तो जल्द से जल्द subscribe करें, ताकि जब चैनल पर नई वीडियो अपलोड हो तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए।